mParivahan सरकार का एक ऑफिशियल ऐप है। इस पर आप अपना virtual RC और वर्चुअल ड्राइविंग लाइसेंस डाउनलोड कर सकते हैं। ये वैसा ही वैलिड होता है जितना कोई फिजिकल डॉक्यूमेंट वैलिड होगा आपकी बाइक का आरसी या ड्राइविंग लाइसेंस, या कहीं पर भी चेक करने के दौरान आप इसे दिखा सकते हैं। तो आइए बताते हैं आप किस तरह से इसे वर्चुअल ड्राइविंग लाइसेंस और virtual RC download कर सकते हैं। इस तरह से आप ओपन करेंगे प्ले स्टोर से जाकर, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। इस तरह से ओपन होगा, यहाँ इसके पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप अपनी लैंग्वेज चूज कर लेंगे, उसके बाद कंटिन्यू। गवर्नमेंट की तरफ से जो भी सूचना आएगी वो यहाँ पर दिखा दी जाएगी। उसके बाद ओके, आपके सामने इस तरह से डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। थ्री लाइंस पर क्लिक करेंगे, साइन इन पर क्लिक करेंगे। यहाँ देखेंगे अभी आपका अकाउंट नहीं बना है, साइन अप पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ अपना मोबाइल नंबर डालेंगे जो आपने अपने ड्राइविंग लाइसेंस में रजिस्टर कराया है, एंड then continue. यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे एंड सबमिट। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, वो यहाँ भरेंगे और वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ अपना नेम भरेंगे और साइन अप पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ देखेंगे क्रिएट virtual DL, यहाँ पर आप अपना वर्चुअल ड्राइविंग लाइसेंस क्रिएट कर सकते हैं। क्रिएट virtual DL पर क्लिक करेंगे। यहाँ आपको अपना ड्राइविंग लाइसेंस नंबर भरना है और सर्च पर क्लिक करना है। सर्च पर क्लिक करने के बाद ये आपके सामने नोटिस आएगा, ओके पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखेंगे आपका ड्राइविंग लाइसेंस आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। यहाँ आपका फोटो होगा, आप यहाँ पर अपनी डिटेल देख सकते हैं। यहाँ पर आपको add to dashboard for virtual DL इस पर क्लिक करना है। इसके बाद वेरीफाई करने के लिए आपको यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ भरनी होगी एंड then verify पर क्लिक करेंगे। इस तरह से आपका डीएल डैशबोर्ड पर ऐड हो जाएगा, ओके पर क्लिक कर देंगे। यहाँ देखेंगे आपका डीएल डैशबोर्ड पर ऐड हो गया है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ देखेंगे आपके ड्राइविंग लाइसेंस का क्यूआर कोड भी मिल गया है। कहीं पर वाहन चेकिंग के दौरान आप इसे दिखा सकते हैं। ये उतना ही वैलिड है जितना एक फिजिकल ड्राइविंग लाइसेंस। यहाँ पर डाउनलोड का बटन आ रहा है, इस पर क्लिक करके आप अपने इस ड्राइविंग लाइसेंस को डाउनलोड भी कर सकते हैं। नीचे स्क्रॉल करके आप अपने ड्राइविंग लाइसेंस की सारी डिटेल चेक कर सकते हैं। अगर आप फ्यूचर में अपने ड्राइविंग लाइसेंस में कोई भी डिटेल अपडेट कराते हैं या करेक्शन कराते हैं तो वो भी डिटेल यहाँ पर अपडेट हो जाएगी। आपको बस एक बार रिफ्रेश करना, डिटेल ऑटोमेटिक यहाँ अपडेट हो जाएगी। अब आपको बताते हैं आप अपने व्हीकल की virtual RC किस तरह से यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। क्रिएट virtual RC पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप अपनी व्हीकल का रजिस्ट्रेशन नंबर भरेंगे और सर्च पर क्लिक करेंगे। यहाँ ओके पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर देखेंगे आपके व्हीकल की जो भी डिटेल होगी आपके सामने आ जाएगी। इसको भी यहाँ add to dashboard for virtual RC पर क्लिक करके ऐड कर लेंगे। इसके लिए आपको अपनी वेरीफाई करने के लिए चेचिस के लास्ट फोर डिजिट और इंजन नंबर के लास्ट फोर डिजिट भरने होंगे और वेरीफाई पर क्लिक करना होगा।
जैसे आप वेरीफाई पर क्लिक करेंगे आपकी आरसी वेरीफाई हो जाएगी। यहाँ ओके पर क्लिक करेंगे, आपकी आरसी भी आपके डैशबोर्ड पर आ जाएगी। इस पर क्लिक करके इसे देख सकते हैं। आइए इस पर क्लिक करते हैं।
यहाँ पर देखेंगे आपकी आरसी जिसके भी नाम की व्हीकल होगी वो नाम आ जाएगा और क्यूआर कोड भी आ जाएगा। इस आरसी को भी आप चेकिंग के दौरान दिखा सकते हैं, ये उतनी ही वैलिड है जितना आपकी फिजिकल आरसी होगी। ये वर्चुअल आईडी है, आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। नीचे स्क्रॉल करके आप आरसी की पूरी डिटेल देख सकते हैं। ये थी प्रोसेस कि आप किस तरह से अपना वर्चुअल ड्राइविंग लाइसेंस और Virtual RC अपने mParivahan App में देख सकते हैं। आपको जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और Share कर दीजिएगा। अगर आप नए हमारे चैनल पर तो चैनल को Subscribe भी कर लीजिएगा।